अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं आ गया हूँ इस चैनल का होस्ट और आपका दोस्त आयान, फिर से एक नई video के साथ। ये video उन लोगों के लिए है जिनका vaccine certificate अप्रूव हो चुका है या फिर नहीं भी है उनके लिए भी, ठीक है। या फिर जो M O H ministry of health के साइट पे अपना सर्टिफिकेट registration करना चाहते हैं तो उससे पहले आपको ये video देखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप video देख लेंगे तो हो सकता है आगे आपको बहुत आसान होगा otp लेने के लिए, ठीक है। सबसे बड़ा, सबसे ज़्यादा जो इशू आता है वो ये आता है जो आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है। ये जो इशू आपको दिख रहा है ना, ये फिफ्टी, फिफ्टी से लेके सिक्सटी परसेंट लोगों को है। इसमें मतलब immune स्टेटस में please enter the correct mobile number registered in COVID nineteen system, ठीक है। ये ऑलमोस्ट फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट लोगों को ये problem आ रहा है। ये problem का सोल्यूशन क्या problem आ रहा है ना, वो क्या करें? तो सबसे पहला सोल्यूशन है, सबसे पहला सोल्यूशन ये है कि आप अपना मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के साइट पे जो आपने नंबर डाला था वो नंबर डालेंगे approval होने के बाद तो लॉगिन आराम से हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहला सोल्यूशन। अब दूसरा सोल्यूशन ये है, मोबाइल Kuwait आईडी जो नंबर आपने डाल के लॉगिन किया था, ठीक है, जिससे भी वो लॉगिन है मोबाइल Kuwait आईडी, ठीक है, वो नंबर अगर आप डालते हो तो भी आपका immune app login हो जाएगा। तीसरा सोल्यूशन ये है कि अगर आपका नंबर मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के साइट पे जो आपने नंबर डाला था वो नंबर अब बंद है, उस पर otp आप नहीं ले सकते हो, तो आप मॉडिफाई करके फिर से अपना वहाँ पे नंबर चेंज कर सकते हो। उसके बाद आप immune app पे लॉगिन कर सकते हो, ठीक है। तो ये पूरे तीन सोल्यूशन है, तो आपको ये तीनों सोल्यूशन मिल गया है। अब आप आराम से इस अपने immune, immune app को लॉगिन कर सकते हो। बहुत सारे लोगों का, ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट लोगों का जो चौथा नंबर का जो सोल्यूशन है वो सबसे बेस्ट सोल्यूशन ये है कि बहुत सारे लोगों का सिविल आईडी से जो भी नंबर निकला हुआ है वो नंबर पे अगर आप otp मंगवाओगे लॉगिन करने के लिए immune app पे, तो वहाँ पे भी आराम से otp सेंड कर देगा। ये error आपको शो नहीं करेगा, वहाँ भी आपको otp दे देगा। तो टोटल चार सोल्यूशन बताया है मैंने, approval होने के बाद भी, approval होने से पहले भी, ठीक है। तो ये टोटल चार सोल्यूशन है। अब आपको समझ में आ गया होगा। अब मुझे आप ये बताओ कि आपने अपना vaccine certificate कब डाला था और वो अप्रूव्ड हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर हुआ है तो कोई problem तो नहीं आ रहा।
ओके, अब मैं बताता हूँ कि immune app को download कैसे करते हैं और सारा लॉगिन करने का पूरा तरीका आपको बताता हूँ, ठीक है। सबसे सबसे पहले आप प्ले स्टोर खोलेंगे, वहाँ पे लिखेंगे immune app M O H Kuwait. मेरा ऑलरेडी डाउनलोड है, ठीक है। तो आपको सबसे पहला जो इंटरफेस आएगा वो इस टाइप का होगा, ठीक है। तो आप वहाँ पे अपना इंग्लिश सिलेक्ट कर लेना, अगर आपको अरबिक आता है तो आप अरबिक भी सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो आपको वैक्सीन स्टेटस के बारे में ये चीज़ आएगा, ठीक है। ये आपको पढ़ना होगा तो आप पढ़ लेना। उसके बाद फिर उसके बाद जस्ट आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो जैसे ही आगे जाएंगे आप मेन पेज पे पहुंच जाएंगे, जहां पे आपको सिविल आईडी और नंबर डालने का ऑप्शन मिलेगा। दिखाता हूं मैं। ओके, अब आ गया हूँ मेन पेज पे जहाँ पे रजिस्टर करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका सिविल आईडी डालना है फर्स्ट में, ठीक है। याद रहे फर्स्ट में आपको सिविल आईडी नंबर डालना है और जो मोबाइल नंबर जो दिया हुआ है ना वो सेकेंड में डालना है। सेकेंड में डालने के बाद आपको बस गेट otp पे क्लिक कर देना है कोड के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे नंबर जो है मोबाइल नंबर kuwait का ही होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहला नंबर जो आपको मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के साइट पे अगर डाला है तो वो डाल दो, या नहीं तो आपके जो सिविल आईडी से जो भी सिम खरीदा हुआ है वो नंबर डाल दो, उससे भी लॉगिन हो जाएगा। तीसरा, या नहीं तो आप अपने मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के साइट पे मॉडिफाई करके जो नंबर अभी चालू है किसी भी दोस्त का नंबर kuwait का डाल दो, उससे भी लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। चौथा, आपको मोबाइल kuwait आईडी से जो नंबर लॉगिन आपने किया है आप उससे भी मोबाइल नंबर डाल के, वो भी मोबाइल नंबर डाल के आप otp मंगवा सकते हो, अपना immune app login login कर सकते हो। ओके, जैसे ही आप अपना सिविल आईडी और मोबाइल नंबर अगर आप डाल देंगे और गेट otp पे क्लिक करेंगे तो आपको ये इंटरफेस मिल जाएगा, ठीक है। इसमें यहाँ पे चार डिजिट का जो जो भी otp आएगा आपको, वो otp यहाँ पे आपको डालना है। चार डिजिट का कोई भी नंबर हो सकता है, ठीक है। तो वो नंबर डालने के बाद आपको जस्ट नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट करोगे ना तो आपको पासवर्ड डालने का ये होगा, पासवर्ड डालने के लिए आएगा, ठीक है। जिसमें आप फर्स्ट में मान लो कि वन टू थ्री फोर मैंने पासवर्ड डाल दिया, ठीक है। फिर उसके बाद कंफर्म पासवर्ड डालना होगा, तो एक बार और वन टू थ्री फोर मैंने डाल दिया। ये डालने के बाद सीधे हमको नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे आपको मेन फ्रंट पेज आ जाएगा। ओके, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये ये मेन पेज है जहाँ पे आपका जो ये स्कैनिंग वाला सिस्टम है, यहाँ से ही आप जब एयरपोर्ट पे जाएंगे तो यहीं से स्कैन करने के बाद आपका जो भी आपने मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के साइट पे सर्टिफिकेट डाला था वो सर्टिफिकेट यहाँ से शो करेगा, ठीक है। अगर आप चाहते हो यहाँ से डाउनलोड भी करना तो आप यहाँ पे जो डाउनलोड का क्लिक जो लिखा हुआ है यहाँ से आप अपने सर्टिफिकेट को डाउनलोड भी कर सकते हो। जैसे आपने इंडिया में कोविन जो साइट है वहाँ से डाउनलोड किया था, वही सर्टिफिकेट आपको यहाँ से भी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारा इंटरफेस रहेगा आपको। यहाँ पे सबसे पहले आपका नाम रहेगा ऊपर में, फिर उसके बाद सिविल आईडी नंबर रहेगा, फिर पासपोर्ट नंबर रहेगा, फिर नेशनलिटी रहेगा, फिर आपने जो भी डोज लिया है डोज डोज नंबर रहेगा, फिर उसके बाद बैच नंबर रहेगा और जो भी लोकेशन है आपका वो रहेगा और आपने कौन सा वैक्सीन लिया है उसका नाम रहेगा यहाँ पे। तो ये सारा इंटरफेस रहेगा, ठीक है। ये आपको इस पेज में रहेगा, जो मेन पेज जो है ना वो उसमें रहेगा ये सारा इंटरफेस, जो पहला पेज आएगा, ओके। दूसरा पेज है जो आपका ये है पीसीआर स्टेटस यहाँ पे शो करेगा, ओके। तो अगर आप कोई भी पीसीआर करवाते हो ना तो आपको यहाँ पे शो करेगा हिस्ट्री कि आपने पीसीआर कब करवाया। जैसे ही आप पीसीआर कराओगे तो आपका पासपोर्ट पे पासपोर्ट नंबर, उसके बाद साथ ही साथ सिविल आईडी नंबर भी चढ़ेगा। तो जैसे ही सिविल आईडी पे चढ़ेगा ना तो आपको यहाँ पे देख रहे होगे civil ID number, passport number, nationality, ठीक है ना। ये आपको यहाँ पे शो करेगा, ये जो लिखा हुआ है ना शो हिस्ट्री, तो यहाँ पे आपको शो करेगा कि आपने कितना पीसीआर करवाया है, पीसीआर कितना नहीं करवाया है, ठीक है ना। ये immune app ज़रूरी क्यों है? सबसे पहले immune app तो आपको जो मोबाइल Kuwait आईडी है उसको ग्रीन करने के लिए यही ऐप ग्रीन करता है वहाँ पे, ठीक है, जो मैंने पिछले video में बता ही चुका हूँ आपको। दूसरा ये ज़रूरी है कि जब ग्रीन रहेगा आपका मोबाइल Kuwait आईडी तब आप कहीं भी आ, मतलब पीसीआर टेस्ट करने के बाद Kuwait में सात दिन का क्वारंटाइन रहेगा आपका। उसके बाद आप पीसीआर टेस्ट में अगर नेगेटिव हुए तो आप जा सकते हो घूमने के लिए या कहीं भी, ठीक है। नहीं तो अगर आप पॉजिटिव हुए तो फिर आपको सात दिन और क्वारंटाइन रहना पड़ेगा। जब तक आप नेगेटिव नहीं हो जाते तब तक आप बाहर नहीं निकल सकते हो, ठीक है ना। तो ये सारा चीज़, सारा प्रोसेस है। अब आपको पूरा सोल्यूशन मिल गया होगा immune app के रिगार्डिंग। अभी भी अगर आपको कोई भी समस्या आ रहा है, कोई भी problem आ रहा है तो कमेंट करके नीचे बताएं। अगला video आपको सोलंकी ऐप पे होगा, जो कि वो भी बहुत ज़रूरी है। Kuwait में जाने से पहले, एंट्री करने से पहले आपको वो ऐप भी लॉगिन करके आपको देखना पड़ेगा, मतलब वहाँ पे चेक होगा, ठीक है। तो वो ऐप भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो नेक्स्ट video आपको कल उसी का मिलेगा कि कैसे लॉगिन करेंगे, और मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करके वो video बनाया है, तो कल मैं उसको भी अपलोड कर दूंगा आप सब लोगों के लिए। आपने अगर अपना मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के साइट पे vaccine certificate अपलोड कर दिया है तो आप अपना डेट बताना बिल्कुल मत भूलें। मैं आपको बताऊंगा कितना ज़्यादा से ज़्यादा टाइम और लग सकता है approval होने में। अगर आपका approval हो गया है तो कोई भी दिक्कत आ रहा है मोबाइल Kuwait आईडी से या immune app पे, तो आप मुझे बताना कि क्या problem हो रही है आपको, ठीक है। कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलता हूँ फिर से नई video के साथ। मैं हूँ अयान और आप देख रहे हैं Kuwait job update. जाते जाते बस एक ही बात बोलना चाहूँगा आपको, अगर मेरा काम आपको अच्छा लगता है तो video को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। कोई भी problem हो तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछें। Thank you.